मठन द्वारा चल रही है उसको हम लोग लगातार आगे बढ़ा रहे हैं और अगले कुछ दिनों में अन्य जन्पदों में भी हम लोग ऐसे कारिकरम करेंगे आज माननी मंत्री जी के आवास पर हमारे साथ उत्तर प्रदेश प्रात्मी सिच्छा मिस्टंग के पदाधिकारियों के साथ साथ हमारे वरिष्ट साथी लगनो जन्पद के बड़े वादो आप सब्सक्राइब जतने भी स्तक्षा में तरसाती हैं आप सभी के मांदे को लिए कर आप सभी के समयोजन को लिए कर एक बड़ी खबर आ रही है। ये खबर आप सभी के लिए बहुत ही महत्पूर्ण है इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें और साथ ही हमें कमेंट वॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप सभी उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबन्दित हैं आप सभी को पता होगा कि चार संगिता लगने के बाद स आप सभी की समस्याओं बढ़ चुकी है इसको लेकर अभी इस अंगटेम पूरे प्रयास में है आप सभी की समस्याओं को देखते हुए आप सभी के प्रदेश अथ्धक्ट श्यूकुमार शुकला जी का एक बहुत ही बड़ा वयान आप सभी के लिए आ रहा है इसलिए कारे सुरू हुआ है वो चलता रहेगा जैसा हमने आप से वादा किया था कि हम आपके बीच आकर के सरकार से सामांज़त से बनाएंगे प्रियास करते रहना चाहिए सफलता कब तक नहीं मिलेगी हम लोगों ने पढ़ा है कि मुहम्मद गौरी ने सत्रा बार अक्रमन किया तब अठारूनी बार उसको सफलता मिली ऐसे तमाम कई किस्षे और कहानियां है जो वास्क्रिक्ता से हैं कि प्रियास करते रहने वाले को हमेशा आगे चल कर जीत मिलती है जो लोग दर कर या घबरा कर बैठ जाते हैं बीच राह में उनको मंजिल कभी नहीं मिलती है और जो लोग चलते रहते हैं एक नए एक दिन मंजिल उनके कदमों में होती है इसलिए संग्ठन द्वारा सभी जन्पदों में लोग प्रियास कर दिन में होती है